ना कर्म बड़ा होता है ना भाग्य। जैसा हम कर्म करते हैं वैसे ही हमारा भाग्य होता है। हम अच्छे कर्म करते हैं हमारा भाग्य अच्छा होता है, हम बुरे काम करते हैं हमारा भाग्य बुरा होता है। कि यूँ कहें कि बच्चा जिसने क्वेश्चन पेपर सॉल्व किया है वो उसका कर्म है और जो रिज़ल्ट आया उसका भाग्य है। और ये कर्म हमने, जो हम कर्म की मैं बात कर रही थी, ये कर्म हमने पिछले जन्म के किए होते हैं और उसका जहाँ हमारा जन्म हुआ है वो हमारा भाग्य है, मतलब उस हमारे कर्मों का रिज़ल्ट है। तो हमारा जन्म जहाँ हुआ है ये हमारा भाग्य है। हमने गरीब घर में जन्म लिया, हमने अमीर घर में जन्म लिया, हमारे कर्मों के हिसाब से हुआ। बाकी अपना भाग्य हम खुद लिखते हैं क्योंकि हमारे कर्मों के हिसाब से ही होता है ये, इसलिए हम भगवान को दोष नहीं दे सकते। जैसे एक बच्चे ने अपना क्वेश्चन पेपर सॉल्व किया और उसका रिज़ल्ट आया कि वो फेल हो गया और आप उसके माँ माँ बाप हैं, प्रिंसिपल के पास आप लड़ने जाते हैं तो प्रिंसिपल आपको सॉल्व शीट, आंसर शीट दिखाता है, उसे पेपर में दिखाता है कि आपके बच्चे ने तो कुछ लिखा ही नहीं इसलिए वो फेल हो गया, और आप भी चुप रह जाते हो। इसी तरह हमारा जो भाग्य मिला है हमें चुप रहना पड़ता है कि इससे ये समझ आता है कि हमने पिछले जन्म में बहुत बुरे कर्म किए हैं। इस तरह जहाँ हमने जन्म लिया यही हमारा भाग्य है। ये बात कई लोग यह भी कहते हैं कि जो भाग्य में लिखा है मिलना तो वही, फिर काम क्यों करना। ये बोलना बिल्कुल गलत है। ऐसे कैसे हो सकता है, पूरा महीना इंसान काम करेगा तो जाके तो उसको सैलरी मिलेगी, उसका घर चलेगा, या कोई अपना बिजनेस चलाता है, भगदौड़ करेगा तब तो उसको पैसा मिलेगा। ये कहना तो खैर गलत है, काम तो करना ही पड़ेगा। अब आप मेरी बातों से अच्छे और बुरे भाग्य की बात समझ सकते हैं। देखो, दो कपड़े की दुकान एक जैसी खुली, एक ही कंपनी, सब कुछ एक जैसा। एक की दुकान पर एक ने उस दुकान पर इतना कमा रहा है कि वो दूसरी दुकान खोलने की सोच रहा है। उसकी दुकान पर हर समय भीड़ रहती है। दूसरे की दुकान पर कोई ग्राहक ही नहीं आता, बहुत कम ग्राहक आते हैं, बस उसका घर ही मुश्किल चल पाता है। तो क्या है, भाग्य ही तो है। आप 99% तक मेहनत कर लेते हो, इतनी मेहनत कर लेते हो, लेकिन 1% से आपका काम होते होते रुक जाता है। तो ये है भाग्य। मैं आपको सच्ची बात बताती हूँ, मैं कहानियों में कहानियों की तो बात अलग ही होती है। ये हमारी फैमिली में सच्ची जो हुआ है बताती हूँ। मेरे हस्बैंड के मामा करोड़पति हैं। उन्होंने अपनी बेटी के लिए, गुड़गांव में रहते हैं, लेकिन अपनी बेटी के लिए दिल्ली में जाके रिश्ता खुद ही तय किया, खुद ही लाखों रुपए लगाया। और महीने बाद पता चला कि वह लड़का ड्रिंक करता है और जो किताबों की दुकान दिखाई है थी वो भी चलती नहीं है। तो थोड़े समय बाद उसके, उनकी बेटी के ससुर का देहांत हो गया और हिस्सा बटा। तो उनकी बेटी के हिस्से में वो किताबों की दुकान आई। अब रहने को मकान नहीं। देखिए, करोड़पति की बेटी और रहने को घर नहीं। फिर मामा ने उसे तीस गज का मकान लेके दिया। अब अब इसी लड़की की, यानी मामा के बेटे ने एक मिडिल क्लास क्लर्क की बेटी से शादी कर ली। शादी की जिद करी और मामा ने शादी कर दी। या उस गरीब घर की आई लड़की यहाँ राज कर रही है, यानी इस घर की बहू बहुत गरीब घर की है, वो यहाँ राज कर रही है मामा के घर में, और मामा की बेटी तीस गज के घर में रहती है। कितनी बार तो आत्महत्या करने की सोच चुकी हो। घर का राशन ही मामा के घर से आज तक जा रहा है। सोचो आप, वो करोड़पति की बेटी आज किताबों की दुकान चलाती है और तीस गज के मकान में रहती है। अब आप ये देखो, कोविड आया, एक पति जिसकी उम्र अस्सी साल है उसको कोविड हो गया और वह बिल्कुल ठीक हो गया। और एक पति जिसकी उम्र पैंतीस साल है उसे कोविड हो गया, वह अपने छोटे छोटे बच्चे छोड़कर दुनिया चला गया। तो यह है भाग्य, उस पत्नी का भाग्य। आप लोग कहते हैं, आप लोग ये भी बहुत मैंने सुना कहते हैं कि इस जन्म में तो मैंने किसी का बुरा नहीं किया, पता नहीं मेरी किस्मत क्यों ख़राब है। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हो, हो सकता है आप बहुत अच्छे इंसान हैं, आपने किसी का बुरा भी ना किया हो, लेकिन जो आप भुगत रहे हैं, मैंने इससे पहले बताया था, ये आपके पिछले जन्मों का कर्म है। पिछले जन्मों के कर्मों का नतीजा होता है भाग्य। Thanks for watching.